हेलो दोस्तों स्वागत है आप सबका ब्लॉग विट स्वानु में आज मैं आप लोग के साथ सेयर करने वाली हूँ होट वाटर वैग का रिव्यो मैंने अमजन से मंगाया है और मैं आपको बता दू कि इसको मैंने यूज भी कर लिया है मैं आपके साथ अपना एक्सपेरिंस भी सेल करूंगी इसको कैसे यूज करते हैं ये भी मैं बताऊंगी और आपको अगर पच्छिस करना है तो मैं इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप करके देखते हैं कि इसको कैसे यूज कर सकते हैं तो वीडियो शुरू करते हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक सेरा और सब्सक्राइब जरूर करिएगा यह इस तरीके के पैकेट में आता है और यह आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर है पिंक और इस पे जरी सारे फ्लावर्स बने हुए हैं तो मैं आपको इक बार बता देती हूँ कि इसको यूज कैसे करते हैं यह जो अडप्टर दिया हुआ है इसको हमको इसमें प्लग करना होता है जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे यह प्लग दिया हुआ है प्लग करने के लिए और यह जो दिया हुआ है इसको आप अगर देखना चाहें कि इसके अंदर क्या होता है लिक्विड इसमें या पानी होता है तो आप इसको भी उपन करके देख सकते हैं और यह जो होता है इसको उपन करके यहाँ पर हमारा अडप्टर लगाए फिर उसके बाद इसको चार्ज करेंगे, जैसे कि इसके अंदर भी डिस्क्रिप्शन होता है, मैंने निकाल दिया है, लेकिन आप इहां पर इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हैं, इसके बॉक्स पे सारे इंस्ट्रक्शन दिये होते हैं, प्रोडक्ट का फीचर दिया होता है, आप को एक बार यूज करने के लिए सिर्फ 7-12 मिनट ही उसको जो है चार्ज करना होता है, और जब आप चार्जिंग में लगाएंगे, तो ये जो है, इसमें लाइट जलेगी, लाइट अप होगा ये, और जब भी ये चार्ज हो जाएगा, तो आटोमेटिक ये लाइट आफ हो क्या होती है कि ये ही है कि आपको बच्चों के रीच से बाहर रखना है, अगर आपके घर में पैट है तो आपको उसके रीच से बाहर रखना है, जैसे कि अमारे घर हमारी अमी है, अमारा बैट तो उसकी रीच से बाहर रखना होता है हमें, अधर्वाइज ये काफी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है और इसली आप साथ से दस मिनट इसको चार्ज कर लो फिर उसके बाद आट से दस घंटे तक ये आप इसको यूज कर सकते हो इसकी सबसे अच्छी बात होती है कि जैसे कि अभी विंटर स्टार्ट हो गया है तो अगर आके घर में आपके मम्मी पापा है या फिर कोई भी एल्डर परसन है ओल्ल परसन है जिसको या फिर नॉर्मल परसन हमारी तरह भी है कोई तो उनको अगर किसी को भी अगर बैक पेन होती है किसी भी तरीके का पेन होता है क्राम्स वेगर होते हैं तो उसकी सिकाई में यूज कर सकते हो मेरे इसको मग तो बहुत सारी गर्ल्स अगर आप लोग यूज कर रही होंगी, तो म मेरी ख्याल से बहुत सारी लोग मेरी तर होते हैं, जो गरम पानी यूज करने जादा अच्छा समझते हैं पीरट के टाइमे जो हमें क्रैम्स होता है, जो दर्द होता है उसे चुटकाराबाने के लिए, तो मैंने यह बेसिकली अपने लिए मंगाया है और नॉर्मली भी अगर किसी को इस तरीके का भी घर में प्रॉब्लम होता है तो वो भी यूज कर सकता है आप इसको एक बार गरम करके फिर उसके बाद आपको जब क्रैम सहूंगे पीरड में तो आप इसको आराम से अपने पेट की सिकाई कर सकते हैं और यह बहुत ही वेनिफीशिल होता है तो एक बार आप चेक कर लेते कि इसको use कैसे गड़ते हैं जिसे कि मैंने आपको दिखाया ये इसका प्लग करने के लिए adapter को ये जगे होती है तो मैं आपको एक बार प्लग करके दिखा देता हूँ यहाँ पे हम ऐसे adapter लगाएंगे ऐसे ये एक बार लग जाएगा फिर उसके बार मैं आपको एक बार इसको प्लग करके दिखा देता हूँ तो आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने इसको अभी प्लग कर दिया है और अब मैं on करूंगी तो ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक light जल रही है मैं आपको एक बार नजदीक से दिखा देते हूँ ये light जल रही है अगर हम इसको बंद कर देंगे तो ये off हो जाएगा तो इस तरीके से आप हम वेट करेंगे 5-7 minutes का और इसमें आप एक काम ये कर सकते हैं कि जब चार्जिंग में लगा हो तो हमें थोड़ी साधानी बरतनी होगी कि normally हम भी इसको गिले हाथ से जो है टच ना करें क्योंकि वैसे भी ये electric है इस तरीके का कोई problem तो नहीं होता है but safety purpose है it's better कि हम इसको touch ना करें 5-7 minutes के लिए और हमारे घर में अगर बच्चे जैसे कि मैंने अल्रेडी बचाया बच्चे या pets हो या कोई भी हो उसको इससे दूर रखें फिर उसके बाद आप जब एक बर गरम हो जाए फिर उसके बाद आप इसको use कर सकते हैं की अब चैक कर लेते हैं जैसे कि मैं बता दू और मुझे दो से तीन मिनट हो गया मैंने इसको charging में लगाया हुआ है अब मैं एक बार चैक कर लेती हूं कि यह दो से तीन मिनट में भी थोड़ा गरम हुआ है या नहीं हुआ है जैसी कि अभी मैंने चेक किया, अभी मुझे 2-3 मिनट हुआ है और यह अभी से ल्यूकवार्म वाटर जो होती है वैसा अभी यह गरम हो चुका है तो अगर आपका हितने में काम चल जाता है तो आप इस तरीके का भी हल्का फुल का भी गरम कर सकते हो और आपको ज़्यादा चाहिए तो आप 5-7 मिनट जब तक इसको अच्छे से गरम नहीं हो जाता तब तक आप एक बार यूज करके गरम करके और यूज कर सकते हो आप तो अभी आप देख सकते हैं मुझे जो है यह 7 मिनट हो चुका है और यह अच्छे से गरम हो चुका है जैसा लग रहा है तो अब मैं इसको बंद कर दूँगी अब मैं इसको use कर सकते हूँ यह अच्छा खासा गरम हो चुका है और अब मैं इसको use कर सकते हूँ तो यह था आजका मेरा आपको अगर आपको इसको निकालना है तो आप इस तरीके से करके अड़ाप्टर निकाल देंगे फिर उसके बाद वापस आप इसको ऐसे लगा देंगे और आप अपना डॉप्टर रख सकते हैं कहीं साइड में अब आपके ये यूज करने के लिए रैडी हो चुका है अब आराम से आप इसको यूज कर सकते हैं आपको जैसे भी यूज करना है अपने बैक पैन के लिए होट वर्टर बैक का रिव्यू जो कि इलेक्ट्रोनिक होट वर्टर है मेरी सबसे मैं आपको यह हाली रिक्वेंड करूंगी कि बिंग गर अगर वोमेन अगर आपको स्टमक प्रोब्लम होती है अगर पीरियर्स के टाइम पर तो आप इसको जो है यूज कर सकते हो और यह ब मेरे लिए तो यह हाइले रिक्वेंड है अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक सेर और सब्सक्राइब जरूर करियेगा और अगर आपको भी इस तरीके के क्रैम्स और प्रोब्लम होती है स्टमक में की या फिर बैक में की या फिर आपके घर मे आपके ममी पापा या कोई भी ऐसे हैं जिनको जरूरत होती है तो आप इसको यूज कर सकते हैं इसमें आपको बार बार पानी भनने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी आप एक बार चार्ज कर देंगे फिर ये घंटों यूज करने के लिए आपको रैडी रहता है अगर तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी एमेजोन पे फिलिपकार्टे ये इसली अवेलेबल है मैंने इसको अमेजोन से ही मंगाया था तो अगर आप कुछ चाहिए तो आप एक बार लिंक पे क्लिक करके और आप उसको तो ट्रैकर्सक्तिंग तो तो फूझाञ़ए तो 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 झाल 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 झाल